हलो फ्रेंड्स आपका स्वागत एक्स्प्लॉर में finance में जहां पर हम आपके finance को आसान बनाते हैं दोस्तों आज हम आपको बताने वाले कि स्टेट बैंक और इंडिया के ATM मसीन से आप कैसे पैसे निकाल सकते हैं चुकि स्टेट बैंक और इंडिया ने कुछ समय पहले अपने ATM मसीन के प्रोसेस में कुछ चेंजर लाएं तो इसलिए इस वीडियो को आप जरूर से पूरा देखे ताकि एक-एक स्टेप्स को आप जान सके हैं चलिए देखते हैं दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आप आप SBI के किसी भी ATM मसीन में चले जाएं वहाँ जाएंगे तो आपको ATM स्क्रीन पर कुछ इस तरह का स्क्रॉलिंग वाला फोटो आते हुए दिखेंगे उसी के जस्ट नीचे आपको एक ATM कार्ड डालने का जगह दिया वह रहेगा जहां पर कुछ लाइट ब्लिंग करता हो रहेगा तो यहां पर आप अपना ATM कार्ड इंसर्ट कर दें और इंसर्ट करते ही कुछ देर आपको प्रोसेसिंग लेगा और यहां पर ध्यान रखे कि जब आप ATM कार्ड को तुरंद बाहर ना निकाले क्यूंकि आज का लिए नया फेसलीटी लाए गया है कि जब तक आपका ट्रांजेक्शन पूरा नहीं होता तब तक आप आपको ATM कार्ड वहीं पर रहेगा तो आप यह चीज ध्यान में रखे कि ATM कार्ड को वहीं पर रहने दे और ATM कार्ड को इंसर्ट करने के कुछ देर के बाद आपके सामने लिखाव आएगा प्लीज सेलेक्ट लेंगवेज मतल इंटर एनी नंबर बिट्विन 10 और 99 तो यहां पर आप 10 से 99 के बीच में कोई भी नंबर एंटर कर दें और नंबर एंटर करने के बाद वहीं राइट साड में दिया गया यस ओप्सन को सलेट कर लें इसके बाद आपको आपका ATM कार्ड का पिन डालने के लिए ओप्सन आए बैंकिंग वाले उप्सन को सलेट करना है जैसे आप बैंकिंग वाले उप्सन को सलेट करेंगे तो आपके सामने दुबारा से बहुत सारे उप्सन आ जाएंगे और इन बहुत सारे उप्सन में से आपको इस बार विड्रॉल वाला उप्सन सलेट करना है इसके बाद आपको आपका account type पुछा जाएगा कि आपका account किस type का है तो आपका account जिस भी type का हो यहाँ से आप select कर ले और जैसे आप अपना account type select करेंगे तो आपको आपका amount इंटर करने के लिए बोला जाएगा कि आप कितना पैसा निकालना चाहते हैं तो अब जितना भी पैसा निकालना चाहते हैं वो यहां पर amount एंटर कर दें मैंने यहां पर 3000 रुपे एंटर किया है अब चाहे तो इससे ज़्यादा भी एंटर कर सकते हैं लेकिन हाँ यहां पर याद रखें कि आप 10,000 से ज़्यादा अगर निकालेंगे तो आपको एक आपक 10,000 रुपे डाला है मतलब कि यहां पर 10,000 से नीचे का amount डाला है तो मुझे OTP डालने की जरुवत नहीं है तो यहां पर आप amount डालने के बाद yes वाले option को select कर ले जैसे ही आप yes वाले option को select करेंगे तो आपका जो ATM card है उसको निकालने का option आ जाएगा तो आप वहां से ATM card निक जैसे को आप वहां से collect कर ले इसके बाद आपको ATM screen पर इस तरह का option दिखाए जागा कि आप अपने account का balance देखना चाहते हैं या नहीं देखना चाहते हैं तो यहां पर आप जो भी option select करना चाहते हैं वो कर सकते हैं yes करेंगे तो आपको account balance दिखाए जागा no करेंगे तो आप जो पैसा निकालने का जो process था वो पूरा हो चुका है तो दोस्तों इतना करते ही आपका पैसा जो SBI ATM card से पैसा निकालने का जो process है वो complete हो जाएगा और आप अपना पैसा निकाल पाएंगे safely मुझे आसा है दोस्तों कि आपको यह video पसंद आया होगा पसंद आया तो इस video को like जरूर करें, share करें और इस channel को subscribe जरूर करें आप like करते हैं तो हमें motivation मिलता इस तरह video बनाने का आपका इस video को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद